Welcome to Easy Learning 700। आज मैं आपको Supply Curve के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं Supply Curve ड्रॉ करता हूँ। ये मैंने वाई एक्सिस ड्रॉ किया और ये एक्स एक्सिस। वाई एक्सिस के ऊपर जो है वो प्राइस होता है और एक्स एक्सिस के ऊपर क्वांटिटी होती है। और जो Supply Curve होता है वो अपवर्ड स्लोपिंग होता है, यानी कि ऊपर की तरफ स्लोप होता है इसका। तो ये अपवर्ड स्लोपिंग क्यों होता है? क्योंकि ये जो है वो रिलेशनशिप शो करता है प्राइस के दरमियान और जो क्वांटिटी सप्लाइड होती है उसके दरमियान। जब कभी भी प्रो-, किसी प्रोडक्ट की प्राइस जो है वो ज़्यादा होती है तो उसकी क्वांटिटी सप्लाइड भी ज़्यादा होती है। इसी वजह से जो Supply Curve है ये अपवर्ड स्लोपिंग है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है। इससे पिछली वीडियो में मैंने डिमांड कर्व, अ, बताया था। डिमांड कर्व क्या होता है? वो डाउनवर्ड स्लोप होता है, उसमें उल्टा होता है, जब प्राइस बढ़ती है तो क्वांटिटी डिमांड में कमी आती है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ती है तो जो क्वांटिटी सप्लाइड होती है वो ज़्यादा होती जाती है। इसी वजह से जो Supply Curve है आपके सामने ये अपवर्ड स्लोपिंग है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है। तो ये थी आज की वीडियो। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.